Hello everyone, welcome to engineers point. Rate analysis के पिछले वीडियो में हम देखे थे कि कंक्रीट वर्क 10 घन मीटर के लिए करना पड़ेगा तो कितना सूखा मसाला लेंगे, 100 घन मीटर के लिए कितना सूखा मसाला लेंगे, एक घन मीटर के लिए कितना लेंगे, फिर सीमेंट कैसे निकालेंगे, सैंड कैसे निकालेंगे, बैलास्ट कैसे निकालेंगे, यानी स्टोन बैलास्ट कर लीजिए या फिर स्टोन एग्रीगेट कर लीजिए। सिंपल सा हम किए थे। आज हम पढ़ेंगे प्लास्टर वर्क, है ना। जैसे समझिए कुछ रिवीजन कर सकते हैं, जैसे कि 100 घन मीटर कंक्रीट वर्क करना है तो सूखा मसाला एक सौ बावन घन मीटर, 10 घन मीटर कंक्रीट वर्क के लिए 10 घन मीटर, पंद्रह दशमलव दो घन मीटर, है ना, बावन परसेंट ऐड किए थे। एक घन मीटर के लिए एक दशमलव पाँच दो घन मीटर सूखा मसाला। ये भी हम जाने थे कि एक मीटर क्यूब में 30 बैग सीमेंट लगता है, ठीक है। फिर हम अलग अलग रेशियो के लिए एक संबंध चार संबंध आठ, एक दो चार, एक डेढ़ तीन, एक होमवर्क मतलब कि बताए थे, कमेंट कर दीजिएगा। आज हम पढ़ेंगे प्लास्टर वर्क, ठीक है। अब देखिए कंक्रीट वर्क या ब्रिक वर्क थोड़ा सा हम क्या लेते हैं कि 10 घन मीटर के लिए करते हैं कंक्रीट वर्क, ब्रिक वर्क। अभी देखिए rate_analysis ऐसा नहीं है कि कंक्रीट वर्क का rate_analysis खत्म हो गया, नहीं, अभी हम बहुत चीज़ें नहीं किए, अभी तो हम बस आपको सिखा रहे हैं मटेरियल निकालना। अभी लेबर, कंट्रैक्टर, वाटर और बहुत सारी चीज़ें बाकी है, थोड़ा सा लंबा सेशन जाएगा, ठीक है। तो अभी हम बस आपको मटेरियल निकालना सिखा रहे हैं, ऐसा नहीं है कि आपका रे, रे, कि सीमेंट कंक्रीट वर्क का rate_analysis ज्ञात किए, नहीं। अभी हम प्लास्टर वर्क का मटेरियल निकालना सीखेंगे, ब्रिक वर्क का मटेरियल निकालना सीखेंगे, पॉइंटिंग वर्क का मटेरियल निकालना सीखेंगे, RCC वर्क का मटेरियल निकालना सीखेंगे। इसके बाद जाकर हम पर्टिकुलर किसी आइटम के लिए rate_analysis ज्ञात करेंगे। मतलब वो कह देगा कि सीमेंट कंक्रीट एक संबंध है, दो संबंध है, चार रेशियो का बना हुआ है, इसके लिए rate_analysis ज्ञात करिए, यानी एक घन मीटर बनाने में कितना पैसा लगेगा। उसमें हम मटेरियल निकालना ऑलरेडी सीख रहे हैं। लेबर का चार्ट हम आपको दे देंगे कि 10 घन मीटर के लिए कितना लेबर रखते हैं, उसके बाद हम अच्छे से कर देंगे, कोई दिक्कत नहीं होगा। तो ऐसा नहीं है कि आप लोग सोचिएगा कि rate_analysis उड़ा रहे हैं, नहीं, पहले हम मटेरियल को ज्ञात करना सीखेंगे, उसके बाद सिस्टम से चलेंगे, ठीक है। आज देखिएगा आज क्या करेंगे हम, कल हम मतलब कि आज हम करेंगे कि मा-, मात्रा कैसे निकालते हैं मटेरियल का। सबसे पहले हम कंक्रीट वर्क का कुछ मात्रा निकालते हैं, उसके बाद उसके बाद प्लास्टर वर्क पढ़ते हैं, ठीक है। देखिएगा, है ना, क्या है कि लंबाई, देखिएगा लंबाई हो जाएगा आपका 40 मीटर, चौड़ाई 20 सेंटीमीटर, है ना, गहराई आ जाएगा आपका 80 सेंटीमीटर। में कंक्रीटिंग वर्क करना है, मैं कंक्रीटिंग वर्क करना, बहुत सारी चीज़ें इस चैप्टर में आपको सीखने को मिलेगा। वर्क करना है, कंक्रीटिंग वर्क करना है तो मटेरियल की क्वांटिटी ज्ञात करती है, मटेरियल की क्वांटिटी क्वांटिटी ज्ञात कीजिए। देखिए कंक्रीटिंग वर्क में कितने मटेरियल लगते हैं, सीमेंट बालू गिट्टी <laughs> है तो होता है सीमेंट बालू गिट्टी, सिंपल सा हो गया है ना। है, चलिए करते हैं। देखिएगा सबसे पहले हमको देखना पड़ेगा कितना घन मीटर हमको कंक्रीटिंग वर्क करना है, है ना। कोई स्ट्रक्चर बनाना है जिसकी लंबाई 40 मीटर, चौड़ाई कितना है आपका 20 मीटर और गहराई 80 मीटर, 80 सेंटीमीटर, ठीक है। तो हम लिखेंगे फाइनल वॉल्यूम, इसे हम फाइनल वॉल्यूम कहते हैं। कितना हमको करना है फाइनल वॉल्यूम। फाइनल वॉल्यूम मतलब क्या होता है, जो आपको है ना पिछले वीडियो में बताया, जो आपके घर में है, जिस घर में है, जंगल में तो होंगे नहीं, घर ही में होंगे, तो दीवार को माप लीजिए, लंबाई, दीवार की चौड़ाई, दीवार की ऊंचाई, ये हो गया दीवार का फाइनल वॉल्यूम, है ना। जिस घर में है छत की लंबाई, छत की चौड़ाई, छत की मोटाई माप लीजिए, वो हो गया आपका फाइनल वॉल्यूम। यानी सूखने के बाद, सारा काम करने के बाद, ठीक है, है ना। तो फाइनल वॉल्यूम कितना है आपका, इतना आ रहा है, कितना, 40 मीटर गुणे दशमलव आठ मीटर गुणे दशमलव दो मीटर, तो कितना आ जाएगा आपका, 40 गुणे दशमलव आठ गुणे दशमलव दो, कितना आ जाएगा आपका, छः दशमलव चार क्यूबिक मीटर। यानी आपको पीसीसी वर्क कितना करना है, छः दशमलव चार क्यूबिक मीटर। अब बताइए, आप जब निकालते थे इस क्या बोलते हैं बिल्डिंग में निकालते थे, तो उसमें आपका पीसीसी का वर्क आता था कि नहीं, 25 क्यूबिक मीटर, 38 क्यूबिक मीटर, 37 क्यूबिक मीटर, कितना भी आ सकता है ना। पिछली बार तो, पिछली बार तो हम सीखे थे पिछले वीडियो में कि 10 घन मीटर के लिए, 100 घन मीटर के लिए या 1 घन मीटर के लिए, लेकिन हमेशा 10 100 1 थोड़ी आएगा, वो तो कुछ भी आ सकता है। देखिए आ गया आपका 6.4 घन मीटर, है ना। अब क्या करेंगे इसमें 6.4 घन मीटर आपको पीसीसी करना है, पीसीसी बोल रहे हैं, सीसी करना है, क्योंकि यहाँ सीसी दिया है ना। रेशियो लिख लीजिएगा, करना है रेशियो एक संबंध है, डेढ़ संबंध है, तीन है, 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 एक संबंध है, डेढ़ संबंध है, तीन है, तो ठीक है, है ना। तो ये सीसी वर्क है, ठीक है ना। तो कितना सीसी वर्क आपको करना है, 6.4 घन मीटर। मेरे लाल, अब आप अच्छे तरह से जानते हैं कि 6.4 घन मीटर हमको सीसी करना है, तो हम सूखा मसाला बढ़ा कर लेंगे। कितना बढ़ा के लेंगे, बावन परसेंट, है ना। तो लिखेंगे एडिंग, एडिंग कितना करेंगे या ऐड कर देंगे बावन परसेंट ऑफ, यानी किसके लिए, बावन percent for, for void shrinkage, shrinkage and wastage के लिए, है ना। ये तो बता चुके हैं वेस्टेज के लिए। तो कुछ करना ना, लिखेंगे volume of, volume of dry vol, है ना, सीधे लिखेंगे dry volume, हमको ड्राई वॉल्यूम ऑफ मटेरियल कितना चाहिए, तो छः दशमलव चार गुणे छः दशमलव चार ऐड कर देंगे हम, छः दशमलव चार का बावन परसेंट, ठीक है, ऐसा कर देंगे, या फिर आप डायरेक्ट कर सकते हैं। चलिए इसी को कर दे रहे हैं, छः दशमलव चार गुणे बावन भाग देंगे सौ से, प्लस जोड़ देंगे छः दशमलव चार, कितना जाएगा आपका नौ दशमलव सात दो क्यूबिक मीटर, है ना, नौ दशमलव सात दो, ठीक है, नौ दशमलव सात दो क्यूबिक मीटर। आपको क्या बनाना पड़ेगा, सूखा मसाला। अब हम क्या करेंगे, सूखा मसाला तो आ गया, याद करिए दस घन मीटर के लिए बारह पंद्रह दशमलव दो घन मीटर लेते थे, उसके बाद उसमें से सीमेंट वालों गिट्टी ज्ञात कर लेते थे, बस हो गया आपका। अब सीमेंट कितना नहीं चाहिए आपको, सीमेंट चाहिए आपको कितना, नौ दशमलव सात दो में से सीमेंट कितना चाहिए, देखिए तो डेढ़ एक डेढ़ तीन तीन चार पाँच दशमलव पाँच गुणे एक, तो कितना लगेगा देखते हैं, नौ दशमलव सात दो भाग दे देंगे पाँच दशमलव पाँच से, तो एक दशमलव सात छः क्यूबिक मीटर हम अच्छे तरह से जानते हैं। इसको हम बैग में बदल लेंगे, बैग में बदलने के लिए तीस से गुणा कर देंगे, है ना, तो एक, एक दशमलव सात छः गुणे तीस, तो कितना जाएगा आपका बावन दशमलव आठ बैग, है ना, यानी हम कह देंगे से तिरपन बैग। कितना आसान है बताइएगा, हम कह दें आपको कोई भी कंक्रीटिंग वर्क के लिए कोई भी वॉल्यूम दे दे नहीं निकाल पाएंगे कितना सीमेंट वाले गिट्टी निकलेगा, एक्चुअल डाटा है, ऐसा ही निकाल देना आपको हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए सैंड कितना लगेगा, अब तो आपको पता ही है एक दशमलव सात छः में सीमेंट का डेढ़ गुना है ना, एकदम क्यूबिक मीटर में, अब गधे बैग में भी कर देते हैं सब, ठीक है, गुणे डेढ़ यानी दो दशमलव छः चार क्यूबिक मीटर, ठीक है। उसके बाद बैलास्ट कर लीजिए या फिर स्टोन एग्रीगेट कर लीजिए, है ना, स्टोन बैलास्ट कर लीजिए, कितना एक दशमलव सात छः का तीन परसेंट, तीन गुना है ना, तो एक दशमलव सात छः गुणे सात छः गुणे तीन, पाँच दशमलव दो आठ क्यूबिक मीटर। अब बताइए, अब क्या इसको, इसको लेकर कोई और क्वेश्चन कराने की ज़रूरत है क्या कि लंबाई इतना, चौड़ाई इतना, गहराई, ए आता है आपके एग्जाम में, इतना है, कह देगा कि एक, एक गड्ढा है इतने मीटर का, इतना चौड़ाई करना है, उसमें इतना मोटा का प्ला, मतलब इतना मोटा कंक्रीटिंग वर्क करना है इतने रेशियो से, बताइए कितना मटेरियल लगेगा। सिंपल सा, नहीं निकल जाएगा, निकल जाएगा। बहुत सारी चीज़ें हम सीखेंगे। अगला टॉपिक है प्लास्टर वर्क, ठीक है।
और एकदम जा, जब जाएंगे अपना प्लास्टर वर्क, ठीक है, जब आप ऑफिस में जाएंगे सेम टू सेम ऐसा ही काम होता है, सारा काम rate_analysis का। आप लोग, आपको लगता होगा कि पढ़ना कुछ और है, काम कुछ और होता होगा, नहीं, rate_analysis और रोड का एकदम सारी सेम सेम बनता है, लैंग्वेज का अंतर रहता है, सारी सेम बनता है, ठीक है। अब समझिएगा हमको क्या करना है, प्लास्टर वर्क करना है। अब देखिए प्लास्टर वर्क क्या होता है ना, प्लास्टर वर्क बहुत पतला होता है। अभी जैसे हम कोई भी काम कंक्रीट वर्क का कोई भी काम हम दस घन मीटर लेकर rate_analysis निकाले थे कि दस घन मीटर में पंद्रह दशमलव दो, प्लास्टर वर्क को हमेशा हम सौ घन सौ स्क्वायर मीटर में मापेंगे। नहीं समझ आया, समझिएगा, है ना। हमेशा कहेगा, हम कहते हैं आपको बारह एम एम मोटा प्लास्टर के लिए, प्लास्टर के लिए प्लास्टर बारह एम एम मोटा प्लास्टर एक संबंध चार के लिए मटेरियल ज्ञात करिए, ड्राई मटेरियल लिख सकते हैं या मटेरियल ज्ञात कीजिए। बस बारह एम एम मोटा प्लास्टर करना है, इसके लिए एक संबंध चार का रेशियो दिया है भाई, प्लास्टर में तो दो ही रहेगा, सीमेंट और बालू, उसके लिए क्या ज्ञात करना है आपको, ड्राई मटेरियल ज्ञात करना है। अब देखिए तो अब इसके लिए हम क्या करेंगे, सोल्यूशन क्या होगा आपका, आंसर क्या होगा, हमेशा लेंगे for hundred square metre area. हम मान लेंगे कि कितने पर ज्ञात कर रहे हैं, अभी हम इसको भी कर देंगे रेंडमली डाटा लेके, इसको भी हो जाएगा। लेकिन देखिएगा हम समझने के लिए आपके एग्जाम में मैक्स समझने के लिए क्या करना है, हमको डाटा कितने पर लेना है, सौ स्क्वायर मीटर पे। क्यों सौ स्क्वायर मीटर पे लेते हैं, है ना, कहने का मतलब वो कहेगा सिर्फ मोटाई देगा कि इतना मोटा है। यदि वो आप पूछेंगे सर स्क्वायर मीटर दे दो तब वो भी हम देखेंगे, पहले सिंपल हम पढ़ते हैं, ठीक है, है ना। तो देख हम वो कहेगा कि बारे में मोटा प्लास्टर करना है, बताइए कितना मटेरियल लगेगा, तो हम मान लेंगे कि दस घन मीटर सौ स्क्वायर, सॉरी हम मान लेंगे कि मेरे पास पहले से एरिया कितना है, इस सौ स्क्वायर मीटर, हम मान लेंगे पहले से मेरे पास एरिया कितना है, ये सौ स्क्वायर मीटर है, और इसी पर बारह एम एम मोटा प्लास्टर करना है। तो हम कह दें फाइनल वॉल्यूम कितना होगा, फाइनल वॉल्यूम ऑफ प्लास्टर, यानी सूखने के बाद प्लास्टर की वॉल्यूम तो कितना हो जाएगा। देखिए पहले से आपके पास सौ स्क्वायर मीटर था और बारह एम एम को मीटर में कर देंगे दशमलव एक दो आ जाएगा, दशमलव जीरो एक दो मीटर आ जाएगा, यानी एक दशमलव दो क्यूबिक मीटर। देखिए कितना कम आ रहा है। अब इसी को हम दस पे करेंगे तो और कम आने लगेगा, इसलिए प्लास्टर को हम किस में लेके करते हैं, थोड़ा बड़ा एरिया ले लेते हैं, सौ स्क्वायर मीटर। अभी चीज़ें समझ आ जाएगी। नहीं आपको मान लेना कि सौ घन मीटर आपके पास पहले से एरिया है, उस पर बारह में मोटा प्लास्टर करना है, ठीक है, उस पर पंद्रह में मोटा प्लास्टर करना है, उस पर बीस में मोटा प्लास्टर करना है, कुछ भी कह देगा हम सारा निकाल देंगे, ठीक है। ये तो फाइनल वॉल्यूम है, तो इसमें कित ये प्लास्टर में कितना कहते हैं, ऐड कितना करेंगे, sixty percent for for unevenness, है ना, अनइवननेस वॉइड एंड वेस्टेज, है ना। अब देखिए जब आप दीवार की, है ना, <clears throat> जब आप दीवार को मापे हैं, एरिया मापे हैं सौ स्क्वायर मीटर, तो दीवार की लंबाई मापे होंगे, दीवार की चौड़ाई मापे होंगे, उस उसकी मोटाई बारे में हम करना यही तो मापे हैं। लेकिन क्या दीवार के बीच में जो ऊबड़ खाबड़ है, जो दरार है, उसको माप पाए हैं आप? नहीं माप पाए हैं। पहली बात उसे कहते हैं अनइवननेस, क्योंकि मसाला दीवार में घुसेगा नहीं, ऊबड़ खाबड़ है। उसके बाद जब प्लास्टर करेंगे तो कुछ मसाला नीचे गिरेगा तो हो गया आपका वेस्टेज। उसके बाद जैसे कंक्रीट वर्क में गिट्टी में बालू घुसा था, बालू में पानी घुसा था, बालू में सीमेंट घुसा था, उसी तरह इसमें भी बालू में क्या घुसेगा आपका, सीमेंट घुसेगा, यानी इसका भी थोड़ा सा श्रिंक होगा, है ना, वो वॉइड के कारण। तो इन सबको, सबके लिए कितना परसेंट जोड़ देंगे हम, साठ परसेंट जोड़ देंगे। तो लिखेंगे dry volume of plaster, dry volume, dry volume कितना आ जाएगा, एक दशमलव दो, डायरेक्ट कर सकते हैं आप, गुणे एक दशमलव छः, या फिर इसको हम कैसे लिखेंगे, एक दशमलव दो प्लस एक दशमलव दो का साठ परसेंट करेंगे, बात एक ही होगा, ठीक है। तो कितना आ जाएगा, एक दशमलव दो गुणे एक दशमलव छः आ जाएगा आपका एक दशमलव नौ दो, इसको भी करेंगे तो उतना ही आ जाएगा। तो हम कह देंगे क्या, दो क्यूबिक मीटर, एक दशमलव नौ दो का, है ना, समझ रहे हैं ना इसको, एक दशमलव छः डायरेक्ट गुणा कर सकते हैं या फिर ऐसा भी कर सकते हैं। ए, ए जो इंटेलिजेंट हैं उसके लिए, एक गधों के लिए, और सब इसको कर रहे होंगे <laughs> है ना। अब समझिएगा, यानी आपको बारह में मोटा प्लास्टर करना है तो कितना घन मीटर आप सूखा मसाला बनाएंगे, दो घन मीटर सूखा मसाला। अब बताइए, अब सीमेंट निकालने में आपको दिक्कत होगा, सीमेंट निकालने में दो भाग दे देंगे चार एक पाँच से, गुणे सीमेंट का रेशियो एक, तो कितना हो जाएगा देखिए, तो दो पाँच दशमलव चार क्यूबिक मीटर और दशमलव चार में तीस से गुणा कर देंगे तो एक दशमलव दो बैग, यानी हम कह देंगे क्या, दो बैग सीमेंट लग रहा है, सही है ना, क्योंकि कैलकुलेटर नहीं चलाए हैं। <laughs> उसके बाद सैंड, सैंड कितना होगा, दशमलव चार का चार परसेंट, तो कितना हो जाएगा, एक दशमलव छः क्यूबिक मीटर, ठीक है, दिखाई दे रहा है ना, छोटा छोटा लिखा है, हाँ ठीक है, कितना हो जाएगा आपका, एक दशमलव छः क्यूबिक मीटर। अब समझिए, यही कह दिया, यही यही कह दे बारह में नहीं भाई मेरे भाई, कह दे आपका पंद्रह में मोटा, ठीक है। देखिए ये इसको याद रखना है, बस इसी को याद ही रखना है आपको। ये तो सीमेंट का रेशियो तो कुछ भी दे सकता है ना। चलिए अभी लिख देंगे इसको अच्छे से, ठीक है। अब कहा था कितना, पंद्रह में मोटा, ठीक है। अब देखिएगा अब कितना कहा था, पंद्रह में मोटा, तो बताइए फाइनल वॉल्यूम क्या होगा, फाइनल वॉल्यूम, तो फाइनल वॉल्यूम कितना हो जाएगा देखते हैं भाई। हाँ सौ स्क्वायर मीटर है ना, लिख देंगे फार सौ स्क्वायर मीटर, तो सौ गुणे दशमलव जीरो एक पाँच, यानी लिख देंगे आप एक दशमलव पाँच क्यूबिक मीटर। लेकिन ड्राई वॉल्यूम क्या होगा, हम डायरेक्ट कर रहे हैं, ड्राई वॉल्यूम क्या होगा, एक दशमलव पाँच का साठ परसेंट यानी एक दशमलव छः, तो हो जाएगा एक दशमलव पाँच गुणे एक दशमलव छः, आ जाएगा आपका दो दशमलव चार क्यूबिक मीटर। इसे क्या कह देंगे हम, ढाई क्यूबिक मीटर। इसमें यदि एक संबंध चार का है तो कितना देखिए सीमेंट कितना निकल जाएगा, सीमेंट देखिए ढाई भाग दे देंगे पाँच से गुणे एक, है ना, तो दो दशमलव पाँच गुणे भाग दे देंगे हम पाँच से गुणे एक, ठीक है, यानी दशमलव तीन को हम तीस से गुणा करके सीमेंट में बदल देंगे तो नौ बैग आ जाएगा। कितना बैग आ जाएगा, नौ बैग आ जाएगा, ठीक है, नौ बैग आ जाएगा, करेक्ट। इसमें देखिए तो यदि बारह बारह एम एम कर रहे थे तो दो ही बैग, दो ही बैग आ रहा था, कम नहीं लग रहा है आपको। दो दशमलव पाँच, दो दशमलव पाँच में भाग दे देंगे हम पाँच से, अरे मेरे भाई दशमलव पाँच आएगा भाई, तो हमका रिस्क ना कैसे बढ़ जाएगा। फिर एक बार और चेक करते हैं, दो दशमलव पाँच भाग देंगे पाँच से, दशमलव पाँच अब सही है, है ना, तो दशमलव पाँच गुणे तीस, पंद्रह बैग आ रहा है, तब नीचे वाला गलत है, है ना। अब नीचे वाला देखिए तो दशमलव चार गुणे तीस, हाँ अरे ओहो आप लोग भी करेंगे अरे सर बारह आएगा बारह आएगा, है ना, तो <laughs> चोर पकड़ा गया, अभी कह मिटाए नहीं थे। तो कितना गर्मी कितना बैग आ जाएगा आपका, बारह बैग, ठीक है। इसमें कितना आ जाएगा, पंद्रह बैग। और सैंड निकालना तो आसान ही है, दशमलव पाँच का चार गुना यानी दो क्यूबिक मीटर, ठीक है। अब बताइए कुछ भी मोटाई दे दे तो नहीं कर पाएंगे, चलिए अगला कर लेते हैं हम, इसको और साठ करेंगे। चलिए यदि आ गया आपका बीस एम एम मोटा प्लास्टर के लिए तो क्या हो जाएगा, फाइनल वॉल्यूम क्या हो जाएगा, देखिए सौ स्क्वायर मीटर लिए हैं हम, उसके बाद पॉइंट जीरो टू यानी दो घन मीटर, तो ड्राई वॉल्यूम कितना होगा, ड्राई वॉल्यूम कितना होगा, दो का साठ, मतलब कि ऐड कर देंगे साठ परसेंट, है ना, तो कितना हो जाएगा बत्तीस, तीन दशमलव दो, तो इसको हम मान लेंगे तीन दशमलव पाँच क्यूबिक मीटर। अब सीमेंट सैंड कमेंट कर दीजिए इसको, ठीक है ना, तो मार देंगे गोली आप लोगों को। सीमेंट कितना बैग, सीमेंट बैग में लिखा जाता है, और सैंड कितना क्यूबिक मीटर, ठीक है। तो इसमें याद क्या करना है आपको, याद करना क्या करना है समझिएगा, याद क्या करना है, इसका यूज हम rate_analysis में करेंगे और अभी हम सिखा भी देंगे। आपके घर में भाई ऐसा थोड़ी होगा आपके घर में जो एरिया रहेगा वो सौ घन मीटर ही आएगा, आपके घर में एरिया तो कुछ भी हो सकता है, उसके लिए कैसे निकालेंगे, ठीक है, है ना। अब समझिएगा, अब समझिएगा, यदि मतलब कि सौ एक तीन, तीन बातें प्लास्टर वर्क में याद रखना आपको। सौ हाँ, बारह में मोटे, बारह में मो-, मोटा यदि प्लास्टर है तो कितना घन मीटर सूखा मसाला बनाएंगे, दो घन मीटर, सिंपल सा, क्योंकि सौ घन मीटर, सौ स्क्वायर मीटर के लिए ही है। तो बारह घन में, बारह एम एम मोटाई के लिए सूखा मसाला दो घन मीटर, पंद्रह एम एम मोटाई के लिए सूखा मसाला ढाई घन मीटर, और बीस एम एम मोटे प्लास्टर के लिए साढ़े तीन घन मीटर सूखा मसाला लेंगे। तीन याद रखना है, ठीक है। अब चलिए रेंडमली डाटा लेते हैं, ठीक है। रेंडमली डाटा मतलब एक घर, एक दीवार की लंबाई इतना है, ऊंचाई इतना है, तो बताइए कितना घन मीटर, मतलब कितना बैग सीमेंट लगेगा, ठीक है। अब समझिएगा, अब समझिएगा इस, इसको पहले सीखते हैं और चीज़ें इसमें और चीज़ें सीख लेते हैं। जैसे देखिएगा, है ना, हम कहते हैं बारह एम एम थिकनेस का, ये आप निकाल लेंगे, इसको सिखाने की जरूरत नहीं है। थिकनेस का है ना प्लास्टर करना है, एक संबंध है दो का, एक संबंध है तीन का, एक संबंध है चार का, एक संबंध है छः का, तो सीमेंट कितना आएगा, सीमेंट कितना आएगा और सैंड कितना आएगा, ठीक है, सीमेंट और सैंड कितना आएगा, है ना। तो इसको हम वर्बली कर दे रहे हैं, ठीक है। देखिए आपको पता है ना बारह में दो घन मीटर लगते हैं, तो देखिए हम बोल रहे हैं दो डिवाइड बाई दो एक तीन, तीन कितना आ जाएगा दशमलव छः छः, गुणे कर देंगे तीस से, तीस से भाग दे देंगे, ठीक है ना। तो कितना आ जाएगा आपका बीस बैग, कितना बैग आ जाएगा बीस बैग, ठीक है। और सीमेंट और एक कितना आ जाएगा आपका, यह आ जाएगा आपका एक दशमलव तीन चार क्यूबिक मीटर। ऐसा कर पाएंगे कि नहीं कर पाएंगे आप, ये तो आप कर सकते हैं, ठीक है। ये कितना आ जाएगा देखते हैं, बरबली करिए ना, एकदम आसान है। देखिए हम जानते हैं बारह एम एम मोटा प्लास्टर के लिए दो घन मीटर बनाते हैं, कितना से भाग देंगे चार से, कितने से गुणा करेंगे तीस से, तो आ जाएगा आपका पंद्रह बैग।
एक दशमलव तीन के लिए पंद्रह बैग, पिछला क्वेश्चन क्या लिए थे, अच्छा चलिए उसमें तो मोटाई अलग अलग थे, ठीक है, गुणे तीन तो एक दशमलव पाँच बैग आ जाएगा इस क्यूबिक मीटर, ठीक है। तो ऐसा निकाल सकते हैं आप, कोई वो नहीं है, ठीक है। चलिए हम रेंडमली डाटा लेते हैं। लिखेंगे एक दीवार की मोटा, एक दीवार की लंबाई 20 मीटर तथा 30 मीटर तथा ऊंचाई 10 मीटर है, पर, पर 15 एम एम मोटा प्लास्टर करना है। प्लास्टर एक संबंध है चार से प्लास्टर करना है, तो, तो मटेरियल की क्वांटिटी ज्ञात करिए, तो मटेरियल की क्वांटिटी ज्ञात कीजिए, ठीक है। अब देखिएगा सबसे पहले निकालेंगे हम फाइनल वॉल्यूम। क्या निकालेंगे? फाइनल वॉल्यूम कितना है भाई, देखिए 30 मीटर लंबाई, 10 मीटर चौड़ाई और मोटाई दशमलव जीरो एक पाँच, ये वॉल्यूम ही घटा देता है, है ना। देखते हैं तीस गुणे दस गुणे दशमलव जीरो जीरो एक पाँच, यानी आ जाएगा आपका चार दशमलव पाँच क्यूबिक मीटर फाइनल वॉल्यूम। तो लिखेंगे ऐड करेंगे कि नहीं, ऐड सिक्सटी परसेंट अनइवननेस है ना, उसके बाद वेस्टेज, वेस्टेज है ना। अब समझिएगा अब क्या होगा इसके लिए, और वाइड हो जाएगा ना तो हो जाएगा आपका ड्राई वॉल्यूम। ड्राई वॉल्यूम कितना होगा, देखिए चार दशमलव पाँच का एक दशमलव छः, इसको और कैसे लिख सकते हैं, चार दशमलव पाँच प्लस चार दशमलव पाँच का साठ परसेंट, ठीक है, बता दे रहे हैं गधों के लिए भी। अब देखिएगा चार दशमलव पाँच गुणे एक दशमलव छः तो जाएगा आपका सात दशमलव दो क्यूबिक मीटर। यानी सूखा मसाला कितना बनाना पड़ेगा, सात दशमलव दो क्यूबिक मीटर, ठीक है। ए, ए इसको आसान मत लीजिएगा, एग्जाम में आता है, भले हम सिखा रहे हैं तो छोड़ना नहीं है, इसको खुद नोट्स बनाइए, क्योंकि जो हम मतलब देंगे हो सकता है उसमें डाटा चेंज हो, ठीक है, मतलब कि लंबाई चौड़ाई चेंज हो। और देखिए सीमेंट निकालना है आपको, सीमेंट तो कितना हो जाएगा, देखिए अब सात दशमलव दो में भाग देंगे हम, कितना रेशियो है भाई, एक संबंध चार का, यानी पाँच से दे देंगे भाग, गुणे सीमेंट का रेशियो एक है ना, सात दशमलव दो भागा पाँच, तो कितना आ जाएगा आपका एक दशमलव चार चार क्यूबिक मीटर, ठीक है। तो एक दशमलव चार चार गुणे तीस बैग, तो कितना आ जाएगा आपका तैंतालीस दशमलव दो, यानी कह देंगे हम इसे चौवालीस बैग। उसके बाद सैंड कितना आ जाएगा, एक दशमलव चार चार का कितना परसेंट, चार परसेंट, ठीक है, पाँच दशमलव सात छः क्यूबिक मीटर क्या आ जाएगा आपका, सैंड आ जाएगा, ठीक है। अब देखिए ये क्या हुआ आपका रिटर्न प्लास्टर वर्क का मटेरियल ज्ञात करना। अब समझिएगा, हम आपको शुरू शुरू में ही बताएं, अभी ना हम rate_analysis हम ज्ञात ही नहीं किए, क्योंकि आपको पता होगा इंट्रोडक्शन में बताए थे rate_analysis क्या होता है, लेबर का कितना खर्चा लगा, फिर पानी का कितना खर्चा लगा, फिर ठेकेदार कितना खर्चा लिया, तीनों को जोड़ करके क्या होता है, और मटेरियल सबको जोड़ करके मतलब rate_analysis ज्ञात करते हैं। हम अभी आपको प्रत्येक आइटम का क्वांटिटी निकालना सीख रहे हैं। अगले वीडियो में हम पढ़ लेंगे पॉइंटिंग वर्क। पॉइंटिंग वर्क समझते हैं, पॉइंटिंग वर्क अभी नहीं, और पॉइंटिंग बुरा मान जाएगा क्योंकि पॉइंटिंग वर्क पॉइंटिंग वर्क के वीडियो में समझाएंगे। Good luck.